तो कटहल की मसालेदार सब्ज़ी तो आपने बहुत तरीके से बनाई होगी। एक बार मेरे इस तरीके से यानी इस प्रोसेस से आप कटहल की सब्ज़ी बना के देखिए, ये कटहल की सब्ज़ी आपको बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम कितना ज़बरदस्त, कितना बढ़िया दिख रहा है ना।
तो चलिए आज की सुपर टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
मसालेदार कटहल की सब्ज़ी बनाने के लिए 500 ग्राम हम कटा हुआ कटहल ले लेंगे और इसे पानी से अच्छे से धो लें। कटहल के इतने बड़े टुकड़े रखें क्योंकि हमें इसे उबालना है। तो यहाँ पे जब आप इसे धो लेंगे ना, तब आप इसे डायरेक्ट प्रेशर कुकर पैन में डाल दें। प्रेशर कुकर में डालने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी का इस्तेमाल आपको ज़्यादा नहीं करना है। एक कप के करीब आप इसमें पानी डालें, मतलब जितना कटहल है उसका आधा पानी डालें बेस में। आधी छोटी चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच नमक डाल दें। इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके इसे मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक उबालेंगे। दो से ज़्यादा सीटी नहीं लगानी है, नहीं तो कटहल ओवर कुक हो जाएगा। तो हम इसे मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक उबाल लेंगे। जैसे ही दो सीटी लग जाएगी, गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद खोलेंगे। जैसे ही प्रेशर कुकर ठंडा हो जाएगा, हम इसे सावधानी से खोल लेंगे और यहाँ पे हमारा कटहल जो है वो उबल गया है। ये देखिए एकदम सही से उबला हुआ है। तो दो से ज़्यादा सीटी नहीं लगाना है, नहीं तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। हमें थोड़ा इसमें कच्चापन रहना चाहिए क्योंकि हमें इसे ग्रेवी में भी पकाना है। तो अब हम चलते हैं सब्ज़ी बनाने के प्रोसेस में। तो सब्ज़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई में तेल गरम करें। तेल हम थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हमें ना प्याज को फ्राई करके निकालना है। जैसे बिरयानी के लिए करते हैं ना, वैसे ही प्याज तल के निकालना है। तो यहाँ पे जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा प्याज को डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे चार बड़े प्याज लिए हैं जिसको लंबे स्लाइसेस में काटा है। तो तेल का टेम्परेचर पहले चेक कर ले। जब प्याज अच्छे से फ्राई होने लगे ना, मतलब ऐसे दिखने लगे कि वो ऊपर तैर रहा है, तब हम प्याज डाल के इसे फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे इसे ऐसे तब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए। तो अगर आप ज़्यादा तेल डालेंगे तो पूरा प्याज एक साथ फ्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कम तेल डालेंगे तो यहाँ पे इसे दो से तीन बैचेस में फ्राई करना होगा आपको। तो इसी तरीके से हम सारे प्याज को फ्राई कर लेंगे। और प्याज फ्राई करने के बाद ना हम इसे निकाल लेंगे और सेम तेल में लहसुन अदरक को फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से आप एक बार कटहल की सब्ज़ी बना के देखिए, यकीन मानिए ये कटहल की सब्ज़ी आपकी सबसे फेवरेट हो जाएगी। और यहाँ पे ये मैंने लहसुन डाला और अदरक डाला, तो तीन इंच अदरक और यहाँ पे चौदह से पंद्रह मैंने छिली हुई लहसुन इसमें डाल दिया है। इसे भी ऐसे भून लेंगे प्याज के जैसा और इसे निकाल लेंगे। तो प्याज लहसुन अदरक तीनों को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसका पेस्ट बनाएंगे। तो इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने दें, गर्म नहीं पीसे। और इसे पीसते वक्त ना आपको पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, बस जार का ढक्कन बंद करें और इसे ऐसे पीस ले। तो ये हमारा प्याज लहसुन अदरक का भुना हुआ पेस्ट जो है बन के तैयार है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। और सेम मिक्सचर जार में हम क्या करेंगे, टमाटर पीस लेंगे। तो यहाँ पे दो टमाटर मैंने ऐसे काट के रखा है, टमाटर को भी बिना पानी के पीस ले। तो ये हमारा टमाटर और प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट जो है वो बन के तैयार हो गया है, ये दोनों। तब हम चलते हैं सब्जी बनाने के प्रोसेस में।
तो कढ़ाई में जो तेल बचा हुआ था ना, जो हमने प्याज वगैरह भुना था, उसी में हम पहले क्या करेंगे, कटहल को फ्राई करके निकाल लेंगे। आप चाहिए तो थोड़ा तेल ऐड भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जितना कोशिश करें कि कम तेल का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे कटहल को मैंने हल्का सा फ्राई कर लिया है। मैं यहाँ पे स्टील का बर्तन यूज़ कर रही हूँ जिसमें सब्ज़ी जो है वो चिपकती है। अगर आप नॉनस्टिक इस्तेमाल करेंगे तो सब्ज़ी जो है वो नहीं चिपकेगी। तो यहाँ पे कटहल को भी हमने फ्राई कर लिया है। अब हम बनाएंगे फाइनल सब्ज़ी। तो कढ़ाई में हम डालेंगे तीन चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची तोड़ के डाल दें, दो तेज़पत्ता डाल देंगे, इसके साथ एक इंच दालचीनी डाल देंगे। इन सबको तेल में भून लें। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो रखेंगे और इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मिला दें इसे अच्छे से। तो तेल में हल्दी और लाल मिर्च डालने से करी का कलर अच्छा आता है, लेकिन ध्यान रहे तेल ज़्यादा गर्म नहीं हो। अगर तेल ज़्यादा गर्म होगा तो मसाले जो है वो जल जाएंगे। तो यहाँ पे जैसे ही हल्दी लाल मिर्च मिक्स हो गया है, हम इसमें ये प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद ये टमाटर का पेस्ट डाल दें। टमाटर को मिलाने के बाद हम इसमें बाकी के मसाले डाल देंगे। तो यहाँ पे बाकी के मसालों में हमें जीरा, धनिया और Garam masala ही ऐड करना है। तो यहाँ पे हम एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, डेढ़ छोटे चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे और एक छोटी चम्मच Garam masala पाउडर। मिला दें इसे अच्छे से। तो जैसे ही प्याज टमाटर मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, हम पैन को कवर कर देंगे और चार मिनट धीमी आंच पे इसे पकने देंगे। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें ताकि मसाले जो है वो चिपके नहीं। तो यहाँ पे मसाला जो है वो हमारा अच्छे से भुन गया है, ये देखिए। तब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पहले मैं क्या करती हूँ ना कि जो कटहल को उबालने में हमने पानी का इस्तेमाल किया था वो पानी डाल देती हूँ। इसे हमें फेंकना नहीं है, इसे सब्जी में ही डाल देना है। इससे सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। मिला दें इसे। तो यहाँ पे ये पानी डालने के बाद मैं क्या करती हूँ कि इसे ढक देती हूँ और आधे मिनट के लिए पका लेती हूँ। आधे मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएंगे और इसे एक बार मिक्स करेंगे। तो ये हमारा मसाला जो है वो बन के तैयार है, ये आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे कटहल जो हमने फ्राई करके रखा है। तो यहाँ पे एक कटहल डाल दें। कटहल डालने के बाद हम इसे मिला देंगे और धीमी आंच पे पकने देंगे। इसके साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे। ध्यान रहे कटहल को उबालने में भी हमने नमक डाला था, तो नमक का इस्तेमाल कम करना है। मिला दें इसे अच्छे से। तो अगर आपको कटहल की सूखी सब्ज़ी खानी है ना, तो आप इसे थोड़ा सा पानी डाल के ऐसे ही धीमी आंच पे पका लें। तो उसके साथ क्या होगा ना, पूरी पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। तो हम पहले इसे ढक देंगे और एक मिनट तक पकने देंगे। एक मिनट बाद हम इसे ऐसे मिक्स करेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको सूखी मसालेदार सब्ज़ी खानी है तो आप इसे ऐसे ही सर्व करें, और अगर आपको करी वाली खानी है ना तो आप गर्म पानी इसमें ऐड करें। तो पानी मैंने साइड में गर्म होने के लिए रख दिया था। दो कप के करीब पानी डाल दें और पानी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे। पानी हम गर्म डाल रहे हैं तो इससे क्या होगा, इसे बहुत ज़्यादा पकने में समय नहीं लगेगा और सब्ज़ी जो है वो तुरंत उबल जाएगी। प्लस सब्ज़ी का कलर भी बहुत अच्छा आता है। तब हम इसे ढक देंगे और दो मिनट पकने देंगे।
दो मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएंगे और ये हमारी सब्ज़ी जो है वो बनके तैयार है। ये आप देख सकते हैं कितना कलरफुल, कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। तब हम लास्ट में इसके ऊपर डाल देंगे कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को तवे पे थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर ले, यानी हल्का सा सेक ले और उसके बाद हाथों पे रगड़ के इसके ऊपर डाल दे। भुना हुआ कसूरी मेथी इसके ऊपर बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है। अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है तो आप यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। धनिया पत्ता भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट लेके आता है। तो ये हमारी कटहल की मसालेदार सब्ज़ी बन के तैयार है। हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और ले चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो कटहल की मसालेदार सब्ज़ी तो आपने बहुत तरीके से बनाई होगी। एक बार मेरे इस तरीके से यानी इस प्रोसेस से आप कटहल की सब्ज़ी बना के देखिए, ये कटहल की सब्ज़ी आपको बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम कितना ज़बरदस्त, कितना बढ़िया दिख रहा है ना। तो कटहल खाना पसंद है तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और नहीं खाना पसंद है तो भी ट्राई करें, क्योंकि ट्राई करेंगे तभी पता चलेगा ना कि कौन सी चीज़ अच्छी लगती है कौन सी नहीं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की कटहल की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी और अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।